वोई हापुड की बुजूर्ग महिला सबको नजर आती है, सबसे बात भी करती है, चलती फिरती है और सबको जिन्दा देखती है, लेकिन समाज कल्यान विभाक के अधिकारीयों के सामने महिला की मौत हो चुकी है और काज़ों पर इसका प्रामान भी दर्ज है। लाचार महिला गोहार लगा रही है लेकिन अधिकारी सुनने को तयार नहीं है, एक रिपोर्ट देखिए। समाज कल्यान विभाक के अधिकारी नहीं सुन रहे है गोहार। लेकिन अधिकारी हैं कि सुनते नहीं और महिला की लाचारी ये है कि पिछले देख साल से इसे मृत घोशित कर पेंसन देना भी बंद कर दिया गया है। महिला समाज कल्यान विभाक के लापरवाह अधिकारियों और करमचारीयों ने महिला को सरकारी दस्तावेजों पर जीते जी मार दिया है। हलाकि महिला के पास सारे प्रवान पत्र मौजूद है फिर भी वो धरदर की ठोक रेखाने को मजबूर है। भागरती देवी नाम की ये महिला थाना बाभुगट के गाउं मुक्ति श्रा की रहने वाली है। पति के मिर्द्यू के बाद इसे 300 रुपे प्रती माह की दर से समाजवादी विद्वा पिंशन का लाभ मिल रहा था। परिजोनों का कहना है कि डेर साल से चक्कर लगाने के बाद भी अधिकारी भागरती देवी को जीवित मानने को तयार ही नहीं है। मीडिया में खबर आने के बाद भी महिल अधिकारी कुछ सुनने को तयार नहीं है। हलाकि हापुड के स्टीम ने दोश्यों के खिलाब कारवाई की बात जरूर कही है। जरा सोच ये एक महिला जो जीवित है और सब को नजर आ रही है वो काग्जों में मृत कैसे हो सकती है। सवाल ये है कि आखिर अधिकारियों ने महिला को मृत घोशित क्यों किया और क्या लापरवाह अधिकारियों को इसकी सजा मिलेगी। सतीश चौधरी नेशनल वायस हापुड़।